जय हिंद। आज के इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे दोस्तों BA 4th semester sociology paper का नाम है social problems and issues of development in India. ठीक है, जो mgkvp यानी महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में आप लोगों का, अ, sociology BA 4th semester का एग्जाम लगा हुआ उसके लिए वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ठीक है, इसमें टोटल दोस्तों 75 क्वेश्चंस है इस question paper में। उम्मीद करते हैं कई सारे क्वेश्चंस आपके फंस जाएं इसमें से। ठीक है, कुछ क्वेश्चंस आपके नहीं फंसेंगे, हालांकि लगभग लगभग आपके 10 से 20 क्वेश्चंस के बीच में फंसने चाहिए। ठीक है, चले मैं आपको बता दूं ये question paper जून 2024 में हुआ है, यानी 2 महीने पहले। ठीक है, अगस्त चल रहा आपका, जून में आपका एग्जाम हुआ है 2024 में। चले आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जल्दी जल्दी देखने का प्रयास करते हैं। ठीक है, आपके इसमें 75 क्वेश्चंस पूछे गए थे। पहला प्रश्न आपका पूछा गया है, विस्थापन का उपेक्षित पहलू है। तो विस्थापन का उपेक्षित पहलू पुनर्वास होता है। सी ऑप्शन आपका राइट है। ठीक है साथियों, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे ताकि आप लोग फिफ्थ सेमेस्टर का मैंने, अ, स्टार्ट कर दिया है, तो फिफ्थ सेमेस्टर जब आपका एग्जाम खत्म हो जाएगा तो आप फिफ्थ सेमेस्टर का स्टार्ट कर दीजिएगा पढ़ना। ठीक है, चले, और सिक्स सेमेस्टर में भी काफ़ी धमाकेदार तैयारी कराई जाएगी। चले, दूसरा प्रश्न है, अमेरिका के पेंटागन और वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर वायुयान से आक्रमण हुआ, कब हुआ था? 11 सितंबर 2001 में हुआ था। पहला ऑप्शन आपका राइट है। चलिए जल्दी जल्दी एकदम देखने का प्रयास करेंगे साथियों। तीसरा प्रश्न है, पारिस्थितिकी यानी इकोलॉजी शब्द का जो प्रयोग है सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने किया था? तो अर्नस्ट हैकेल ने किया था। सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए चौथा प्रश्न आपका पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन शाकाहारी घटक है? शेर मांसाहारी है, चीता मांसाहारी है, मेढक भी मांसाहारी, हिरन आपका शाकाहारी घटक है। बी ऑप्शन आपका राइट है। पांचवा प्रश्न आपका पूछा, नोटबंदी कब की गई थी? नोटबंदी 2016 में की गई थी। डी ऑप्शन आपका राइट है पांचवे का। चलिए अगला प्रश्न आपका पूछा गया है, अ, प्रश्न नंबर 6, भारत में बेरोजगारी का मापन किया जाता है, किसके द्वारा किया जाता है भैया? तो एन एस एस ओ के द्वारा किया जाता है। पहला ऑप्शन आपका राइट है। ठीक है, सातवां प्रश्न आपका, the sociology of economic life पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो यह पुस्तक स्मेल्सर के द्वारा लिखी गई है। पहला ऑप्शन आपका राइट है। आठवां प्रश्न देखेंगे भैया क्या है, विकास के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत की विवेचना किसके द्वारा की गई है? तो लर्नर के द्वारा की गई है। सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए नौवां प्रश्न क्या पूछा गया है, the passing of the traditional society पुस्तक के लेखक हैं कौन है? डेनियल लर्नर है। पहला, सॉरी बी ऑप्शन आपका राइट है नवे का। प्रश्न नंबर 10 आपका पूछा गया है, रोस्टोव ने किसे स्वप्रेरित विकास का स्तर कहा है? तो परिपक्वता की प्रेरणा के स्तर को। डी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए प्रश्न नंबर 11 पूछा गया है आपका, मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट 2018 में कब जारी की गई? तो यह जारी की गई थी भैया आपका 14 सितंबर को। सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न आपका पूछा गया है, मानव विकास की अवधारणा किसने दी है? मानव विकास की अवधारणा डॉक्टर महबूब उल हक ने दी है। बी ऑप्शन आपका राइट है। अच्छा, अभी और कितने एग्जाम यानी कौन-कौन से, अ, सब्जेक्ट का आपका एग्जाम बाकी है कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, मैं जल्द ही आप लोगों के लिए question paper ला करके दे दूंगा। ठीक है, चलें आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर तेरह है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना कब लागू की गई? तो यह लागू की गई थी उन्नीस नवंबर 2007 में। ये ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर चौदह है, भारत में राष्ट्रीय वृद्ध वर्ष के रूप में मनाया गया, कब मनाया गया भैया? वर्ष 2000 में। ये ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पंद्रह है, राष्ट्रीय वृद्ध जन परिषद की स्थापना की गई, कब की गई भैया? उन्नीस सौ निन्यानवे में। सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सोलह है, सोसाइटी के लेखक हैं, ठीक है, जो सोसाइटी पुस्तक है इसके लेखक है मैकाइवर पेज। बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सत्रह आपका पूछा गया, हिंदू विवाह अधिनियम किन पर लागू किया गया था? हिंदू विवाह अधिनियम अनुसूचित जात जनजातियों पर लगाया गया था। डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर अट्ठारह आपका पूछा गया, हिंदू विवाह अधिनियम कब लागू किया गया था? हिंदू विवाह अधिनियम अट्ठारह मई उन्नीस सौ पंचानवे, सॉरी पचपन में, ठीक है, अट्ठारह मई उन्नीस सौ पचपन को हिंदू विवाह अधिनियम लागू किया गया। बी ऑप्शन आपका राइट है। उन्नीस नंबर पर प्रश्न है, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 कब पारित हुआ? यह पारित हुआ था तेरह सितंबर 2005 को। सी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न देखेंगे बीस नंबर क्या है, आपराधिक भय और आपराधिक बल किस प्रकार की घरेलू हिंसा में शामिल है? तो यह शारीरिक दुर्व्यवहार में शामिल है। ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर इक्कीस पूछा गया है, भारत में किस वर्ष महिलाओं के लिए राष्ट्रीय कमीशन गठित किया गया था? तो उन्नीस सौ बानवे में। बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर बाईस है, दहेज निरोध अधिनियम में कुल कितनी धाराएं हैं? तो इसमें कुल दस धाराएं हैं। ए ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न आपका पूछा है, कास्ट इन इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? हंटन है। डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर चौबीस है, races and culturals of India के लेखक हैं कौन है भैया? मजुमदार हैं। सी ऑप्शन आपका राइट है। चले अगला प्रश्न है पच्चीस नंबर, बाली बालिका श्री योजना कब प्रारंभ की गई? तो यह प्रारंभ की गई थी जुलाई पंद्रह जुलाई 2006 में। बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर छब्बीस है, बारडोली आंदोलन कहाँ हुआ था? बारडोली आंदोलन गुजरात में हुआ था। ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सत्ताईस पूछा गया था, भारत में 2022 तक कितनी भाषाएं हैं? तो 2022 तक 22 भाषाएं हैं। सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 28 आपका पूछा गया था, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में धार्मिक अल्पसंख्यकों में मुसलमान के बाद किसका स्थान है? तो मुसलमानों के बाद जो है ईसाइयों का स्थान है। डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर उनतीस पूछा गया, भारत में प्रमुख रूप से कितने धर्मों की प्रधानता रही? तो छह धर्मों की प्रधानता रही। डी ऑप्शन आपका राइट है उनतीस का। प्रश्न नंबर तीस है, समाजशास्त्र में संस्कृतिकरण की अवधारणा किसने दी? तो एम एन श्रीनिवास ने दी है। ठीक है, ए ऑप्शन आपका राइट है तीस का।
प्रश्न नंबर इकतीस क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से विषमता का आधार नहीं है। तो देखिए जो जाति है, व्यवसाय है और शिक्षा है विषमता का आधार है, लेकिन लेखन जो है आपका, ठीक है, राइटिंग, ये आपके विषमता का आधार नहीं है। सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर बत्तीस है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना कब प्रारंभ की गई? 25 दिसंबर सन 2000 को। बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तैंतीस आपका पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस राज्य में गरीबी दर सबसे कम है? तो देखें बिहार, असम और उड़ीसा में गरीबी दर अधिक है, लेकिन गोवा में गरीबी दर सबसे कम है, ठीक है, और सबसे छोटा राज्य भी है भारत का। प्रश्न नंबर चौंतीस है, रंगराजन समिति के अनुसार वर्ष 2011-12 में देश का निर्धनता अनुपात था उनतीस दशमलव पाँच प्रतिशत था। अगला प्रश्न है आपका पैंतीस नंबर, आतंकवाद का मुकाबला करने वाली खुफिया एजेंसी नहीं है। देखिए रा भी है, आई भी है और N A T G R I D, इसका भी आपने नाम सुना होगा, लेकिन एन एस का नाम नहीं सुना है, खुफिया एजेंसी ये नहीं है, तो सी ऑप्शन आपका राइट है। चलिए प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स है, दुर्खिम के अनुसार आत्महत्या के प्रकार हैं, तीन प्रकार हैं, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर थर्टी सेवन क्या है, पारिस्थितिकी जो परिस्थिति एकीकरण है इसका सिद्धांत किसने दिया था? तो गिब्स एवं मार्टिन ने दिया था, डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर थर्टी एट पूछा गया है, मादक द्रव्यों के प्रयोग विरोधी अभियान है, तो ऑपरेशन ब्लैक गोल्ड है, ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर थर्टी नाइन क्या पूछा गया है, नामांकन सिद्धांत का प्रतिपादन किया किसने किया था भैया? हार्वर्ड बे, बेकर तथा एरिक्सन ने नामांकन सिद्धांत को प्रतिपादन किया था, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर चालीस पूछा गया है, विभिन्न संपर्क का सिद्धांत के प्रतिपादक हैं, विभिन्न संपर्क के सिद्धांत के प्रतिपादक सदरलैंड हैं, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर फोर्टी वन है, भारत में सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम कब लागू किया गया? सत्रह मई सन दो हज़ार को, डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर बयालीस है, अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो यह नौ सितंबर को मनाया जाता है, ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर फोर्टी थ्री है, निम्नलिखित में से किस कानून में बाल अपराधियों को औद्योगिक प्रशिक्षण देने की बात कही गई है? तो सुधारालय स्कूल अधिनियम में कहा गया है, सी ऑप्शन आपका राइट है। ठीक है, चले प्रश्न नंबर चौवालीस है आपका, बोस्टल स्कूल के जन्मदाता कौन थे? तो इसके जन्मदाता हैं भैया Alvin Regis Bryce, B option आपका राइट है। प्रश्न नंबर फोर्टी फाइव क्या पूछा गया है, किशोर न्याय बोर्ड का गठन अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत किया जाता है? तो यह धारा चार के अंतर्गत किया जाता है, ए ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर छियालीस है, यूथ इन कॉन्फ्लिक्ट पुस्तक के लेखक कौन हैं? मीरियर वान वाटर्स हैं, डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर फोर्टी सेवन है आपका, अपराध का बहुकारिकावादी सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? तो सिरिल बर्ट ने किया था, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर अड़तालीस है, श्वेत वसन अपराध के प्रकार हैं। तो रिश्वत लेना, जालसाजी करना, तस्करी करना, ये सभी श्वेत वसन अपराध के प्रकार हैं, तो डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर उनचास पूछा गया, भारत में साइबर अपराध की श्रेणी में सबसे घिनौना अपराध क्या है? तो सबसे घिनौना अपराध है ऑनलाइन बाल पोर्नोग्राफी, ठीक है, ये भारत में साइबर अपराध की श्रेणी में सबसे घिनौना अपराध है, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पचास है, अमेरिका में सेना में तथा बुद्धिजीवियों में आत्महत्या की ऊंची दर का उल्लेख किया किसने किया? लुंडन ने किया था, बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर फिफ्टी वन पूछा है, राष्ट्रीय राष्ट्रीय एकीकरण में बाधक है, क्षेत्रवाद बाधक है, सांप्रदायिकता बाधक है, या फिर भाषावाद, या फिर ये सभी। तो दोस्तों ये सभी भाषावाद, सांप्रदायिकता और क्षेत्रवाद ये राष्ट्रीय एकीकरण में बाधक हैं, ठीक है, डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर फिफ्टी टू पूछा गया है, तेभागा तथा नक्सलबाड़ी आंदोलन कहाँ हुआ था? बताइए आप लोग। बिल्कुल राजस्थान में हुआ था, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर फिफ्टी थ्री पूछा गया है, भारतीय समाज और संस्कृति के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं doctor K N Sharma, A option आपका राइट है। प्रश्न नंबर फिफ्टी फोर है, भारत में कौन एक अल्पसंख्यक में नहीं है? देखें हिंदू जो है अल्पसंख्यक में नहीं है, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पचपन है, भारत के मुस्लिम समुदाय में निम्न में से कौन सी एक दशा का संबंध धार्मिक पृथकतावाद से है? तो जो शैक्षिक पिछड़ापन है ये धार्मिक पृथकतावाद से है, ठीक है, ये ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर छप्पन आपका पूछा गया है, अपराध के सिद्धांत पुस्तक किसने लिखी? तो अपराध के जो सिद्धांत है इस पुस्तक के लेखक एडविन एच सदरलैंड हैं, ये ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर संतावन है, संसाधन होते नहीं बन जाते हैं किसने कहा? तो इसको कहा है जिम्मरमैन ने, ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है, जिम्मरमैन। प्रश्न नंबर फिफ्टी एट अंठावन नंबर, जन्मजात अपराधी की अवधारणा किसने दी है? तो लेम्ब्रोसो ने दी है, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर उनसठ पूछा गया है, प्रभुजात की अवधारणा किसके द्वारा प्रस्तुत की गई? तो प्रभुजात की अवधारणा एम एन श्रीनिवास के द्वारा प्रस्तुत की गई, ए ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर साठ पूछा गया है, जाति व्यवस्था आधारित है। जाति व्यवस्था वंशानुगत व्यवसाय पर आधारित होता है। डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर इकसठ है, अनुसूचित जनजाति की पहचान महात्मा गांधी द्वारा की गई, तो हरिजन के रूप में की गई। सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर बासठ है आपका, किस आत्महत्या के अंतर अंदर सामूहिक क्रियाकलाप का अभाव हो जाता है? तो स्वार्थमयी आत्महत्या, ये ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तिरसठ आपका पूछा है, भारत में सांप्रदायिकता के विकास के मुख्य कारण हैं, क्या हैं? तो सांप्रदायिक राजनीतिक दल है, मीडिया साहित्यिक आदि है, फूट डालो और राज करो नीति है, ये सभी डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर चौंसठ है, सर्वोच्च न्यायालय ने किस आधार पर बहुसंख्य और अल्पसंख्य की व्याख्या दी? धर्म और भाषा के आधार पर, ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पैंसठ है, भ्रष्टाचार क्या है? भ्रष्टाचार एक समस्या है, ये प्रॉब्लम है, ए सी ऑप्शन आपका राइट है पैंसठ का। प्रश्न नंबर छाछठ है, किसने सर्वप्रथम सफेद पोश अपराध की अवधारणा दी? एडविन एच सदरलैंड ने दी थी, ए ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सिक्सटी सेवन है, भ्रष्टाचार के कारण क्या हैं? तो देखिए आर्थिक असुरक्षा है, आयकर की उच्च दर है, लोकतंत्र की प्रणालियां, ये सभी क्या हैं? भ्रष्टाचार के कारण है। डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सिक्सटी एट है, भारत में कौन एक अल्पसंख्यक में नहीं है? हिंदू अल्पसंख्यक में नहीं है, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सिक्सटी नाइन है, कौन सा सॉरी कौन एक साइबर अपराध का स्वरूप नहीं है? देखिए कंप्यूटर आधारित प्रलेखों के साथ छेड़छाड़, ये साइबर अपराध है। प्रेम प्रसंग आपका क्या है? साइबर अपराध नहीं है, ठीक है। लव अफेयर क्या है? ये आपका, ठीक है, ये साइबर अपराध नहीं है, चले ज़िंदगी बर्बाद करने वाला अफेयर है। प्रश्न नंबर सत्तर है आपका, रोस्टोव ने अपने आर्थिक विकास के सिद्धांत में कितने स्तरों की चर्चा की है? तो पांच स्तरों की चर्चा की है, सी ऑप्शन राइट है। आप लोग सीरियस मत लीजिएगा इसको, ठीक है, जो मैंने बोला है, ठीक है। चले जो लोग समझने वाले बच्चे हैं वो समझ गए होंगे, चले ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, सक्सेस होना है। ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करने वाली गैस गैस नहीं है, तो देखिए carbon dioxide green house gas में आती है, मीथेन गैस भी, ठीक है, C H four nitrous oxide भी आती है, नाइट्रोजन आपका नहीं आता है। तो डी ऑप्शन आपका राइट है, ग्रीन हाउस उत्पन्न करने वाली गैस नहीं है नाइट्रोजन, डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सेवेंटी टू है, कॉप ट्वेंटी सिक्स बैठक का आयोजन कहाँ हुआ? तो ग्लासगो में हुआ था, सी ऑप्शन आपका राइट है सेवेंटी टू का। प्रश्न नंबर सेवेंटी थ्री है, प्रथम पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था? प्रथम पृथ्वी सम्मेलन रियो डी जेनेरो में हुआ था, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सेवेंटी फोर पूछा गया है, भूमि अधिग्रहण तथा पुनर्वास और पुनर्स्थापना अधिनियम बना, कब बना था भैया? 2013 में, ए ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर 75 है, एशिया का सबसे बड़ा बांध है। एशिया का सबसे बड़ा बांध है टिहरी बांध, बी ऑप्शन आपका राइट है। ठीक है दोस्तों, तो ये रहे आपके question paper. अभी आपके कौन से सब्जेक्ट का एग्जाम बाकी है कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करिए, मैं उसका question paper ला कर दूंगा। ठीक है, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ का। और आप लोग सब्सक्राइब जरूर करेंगे। ठीक है, फिफ्थ सेमेस्टर की आप लोगों की तैयारी शुरू हो चुकी है। ठीक है, जल्दी मिलते हैं साथियों नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।